नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग अध्ययन करेंगे गति किसे कहते हैं। गति को इंग्लिश में motion कहा जाता है। तो जब किसी वस्तु की स्थिति में समय के साथ परिवर्तन होता है, स्थिति का मतलब कोई वस्तु एक जगह से दूसरे जगह चला जाता है, वही इसमें स्थिति कह रहा है। और जब कोई वस्तु एक जगह से दूसरे जगह जाएगा तो उसमें समय तो लगना ही है। तो जब किसी वस्तु की स्थिति में समय के साथ परिवर्तन होता है तब हम कह सकते हैं या तब कहा जाता है कि वस्तु गति में है या वह गति अवस्था में है। या इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि किसी वस्तु की समय के सापेक्ष स्थिति में परिवर्तन ही गति कहलाता है। उदाहरण में जैसे उड़ते हुए पक्षी, तैरती हुई मछलियाँ, दौड़ते हुए बच्चे, चलती हुई कार आदि।